सोतागन भाई और बैनों मात्री सक्तिको नमन चैनल 24 प्लस न्यूज के खास, विशेश, मन मोहग, अच्छे इंसानियत के सुत्र देनत वाला, मानवतावादी बनाने वाला, अच्छे संसकार देने वाला, बच्चों को, युवाओं को, महिलाओं को, वरिश्ट नागरी को, हर वर्ग को अच्छे संसकार देने वाला, लाइफ स्टाइल के बारे में सुत्र बताने वाला, व्यक्ति तो विकास कैसे हो, व्यक्ति आगे कैसे बड़े, और उसके भविश्य का निर्दारन कैसे हो, जीवन का सार कैसे निकालें, अध्यात्म, विज्ञान और सिक्षा की बताने वाला, पुंदृत्थान कारिक्रम में है, हम प्रति दिन नए नए विश्यों के साथ में प्रवेश करते हैं, हर विश्य को होलिस्टिक बनाया जाता है, सांगो पांग बनाया जाता है, मल्टी डायमेशनल बनाया जाता है, उसके अंदर ऐसी सामगरी डाली जाती है कि हर वर्ग के लिए, हर रुची वाले के लिए, हर मेंटल स्टेटस के लिए और हर सोच वाले व्यक्ति के लिए वह उपयोगी हो और उसी एक ही एपिशोड के अंदर वह अपने नज़रिये से ऐसी सामगरी निकाल सके, उसका उपयोग कर सके जो उसके लिए जीवन के लिए लाफ दायक हो, क्योंकि हर एपिशोड के अंदर वैसी सामगरी डाली जाती है, शोध परक सामगरी डाली जाती है तो आज का जो हमारा विशा है, ये विराट स्रस्टी को लेकर के हमारा विशा है तो आज का बड़ा सुंदर विशह है स्रस्टी का सौंदरिय भाई और बैनों 10 से कंट सोता गर स्रस्टी हमारी मा है जिसको कॉस्मोस कहा जाता है जिसको नेचर कहा जाता है जिसको हम प्रत्वी कहते हैं जिसको हम पर्यावरन कहते हैं और जिसको ब्रह्मांड कहते हैं और इस ब्रह्मांड के अंदर 84 लाख जीवा योनी वो उत्पत्ती स्थान है जीवों की संख्या तो असंख्य अनंत है सभी बड़े आनंद के साथ निवास करते हैं हम एक घर के अंदर पांश अदश्य निवास करते हैं आनंद के साथ में आनंद की अनुभूती करते हैं अब आप सोचिए कि उस्रस्टी के अंदर असंख्य अनंत जीव जब आनंद की अनुभूती करते हैं सहवास करते हैं सांति पूर्ण जीवन यापन करते हैं और जन्म से लगा कि मृत्यू तक अपने कारी कलाब कर सकते हैं तो वो स्रस्टी मा कितनी मान होगी, उसके कितने पुत्र पुत्रियां होगी, वो कितनी धन्य होगी, तो वो वैसी हमारी नेचर मा हैं, उसके सो अंदिरी के बारे में आज बात करना चाहते हैं, ये जो हमारी स् वायू और आकाश पाँच भूतों से स्रस्टी बनी है और कितनी सुन्दर बात है इन पाँच भूतों से 84 लाग जीवा योनी जो हमारी भारतिय संस्कृती में उत्पतिस्तान बताए गए है सारे के सारे जीव commonly इन पाँच ही तत्वों से जनम लेते हैं पाँच ही तत्वों से पोशित होते हैं जिंदगी भर और पाँच ही तत्वों में विलीन होते हैं जब कोई भी प्राणी मर जाता है क्योंकि जीवित प्राणी का जीवन होता है तो उसकी मृत्यू भी होती है जनम के साथ मृत्यू निश्चित है, हर संयोग के साथ भी योग जुड़ा होता है, जनमने वाला हर प्रानी मरता है, कोई इस रस्टी मा मर नहीं है, तो जब उसका राम नाम सत होता है, जब वो मर जाता है, तो प्रत्वी प्रत्वी में, जल जल में, अगनी अगनी में, इसको आइंस्टीन ने जो है सुत्र दिया E is equal to M C square जितनी इसकी एनरजी है वो एनरजी को E कहते हैं M का मतलब मास कहते हैं और C constant है यानि ये भूत काल में है भूश्य काल में है वर्त काल में है इस रस्टी की एनरजी में कोई फरक नहीं आता है as it is बनी रहती है मात रुपांतन होता है ठोस गैस में बजल जाता है गैस द्रब में बदल जाता है और द्रब्य ठोस में बदल जाता है कैसे पानी होता है उस पानी को जमाया जाता है तो वह जम करके बर्फ बन जाता है बर्फ को पिगला जाता है तो पानी बन जाता है सारी की सारी एनरजी इस प्रत्वी मां के अंदर इस रस्टी के अंदर हमेरे सा कायम रहती है कितनी बड़ी सिमिलर्टी है कितना बड़ा एक कॉंसेप्ट है उसके सौंदिरी की आज हम बात कर रहे हैं देखिए इस रस्टी में विविदता है इस रस्टी के अंदर विविदत किस तरीके से है आप किसी हिल स्टेशन पर चले जाएए हिल स्टेशन पर जाकर के आप इस रश्टी मा को निया रिये इस नेचर मा को निया रिये जिसने हमें जनम दिया है कल-कल बैती हुई नदिया है जरने हैं चेह चाते पक्षी है और पशु इदर उदर दोड़ रहे हैं और हरे बरे पोदे हैं और अलग-अलग रंगों के फूल है इस माने कितनी चटा भी के रखी है वो चटा को आप देखते हैं मगन हो जाएंगे मगन होकर के आनंदित हो जाएंगे वैसा आनंद कहीं नहीं मिलता है इसलिए लोग हिलिस्टेशन जाते हैं व्यक्ति किसी बड़ी परिशानी में होते हैं वैकुलता में होते हैं दुख में होते हैं उस दुख को भूलने के लिए वो स्रस्टी के शौंदरी को निहारते हैं और स्रस्टी माने देखिए कितनी सिमिलर्टी है कि माने एक रेत का कण भी अनूप योगी पैदा नहीं किया करती भी नहीं है एक रेत का कण भी जो है हमारे किसी भी गंदगी को मांजने के लिए काम आता आपने कभी देखा होगा कि हमारे राजस्तान की जो बालू रेत है उस बालूरेट से चाहे कितनी भी किसी भी धातू के उपर अगर गंद की जमी हुई है, मेल जमा हुआ है, तो इससे मांजा जाता तो साफ हो जाती है, और यही बालूरेट बंबई में जाकर के बहुत महिंगी बिकती है, अलगलर कलर्स के अंदर इसको दिखाया जाता है, तो गंदा करने वाला मनुश्य है मनुश्य का नजरिया है मनुश्य के अंदर रागद्वेश है वस्तू में रागद्वेश नहीं है रागद्वेश वस्तू में नहीं हो करके नजरिये में हैं हमारी दो आखे हैं एक आख प्रियता की आख है एक आँख अपरियता की आँख है हम किसी वस्तू को किसी व्यक्ती को वस्तू को देखते है यह अच्छा है यह अच्छा नहीं है यह स्वादिष्ट है यह बे स्वाद का है यह बे सुरा है यह अच्छे सुरका और हम कमेंट्स करते हैं opinion देते हैं क्योंकि हमारा वो नजरिया जुड़ता है और हम उस नजरिये को अगर दोनों को एक समान समझें जैसे कि स्रिस्टी मा समझती है स्रिस्टी मा देखिए कि यहाँ पर कितनी अशुद्धी मा के उपर छोड़ी जाती है यह प्रत्वी हमारी कितनी अशुद्धी को सेहन करती है और उसको अशुद्धी का रूपांतरन करके शुद्ध रूप में बनाई जाती है देखिए कि जो हम वेस्ट पुल जो हमारा मल मुत्र त्याकते हैं उसकी नाइट्रोजन काम हो करके और वही खाद बनती है और वही खाद बन करके और फिर सबजी के लिए काम आती है और हमारे फूड ग्रेंस में काम आती है जो पानी हम गंदा करते है वो पानी जो ड्रेनेज का पानी है जो एकदम गंदा पानी है वो पानी फिल्टर होता है filter हो करके हमारी irrigation के काम आता है सबजियों के काम आता है full fruits के लिए काम काता है तो बताइए प्रत्वी की कौन सी चीज ऐसी है जो की useless है कोई भी चीज useless नहीं है प्रत्वी मा बनाती नहीं है इसलिए बाई और बैनों दर्शे गंड सोता गंड यह आज का ऐसा विश्य है मां की जितनी उपाशना खरो उतनी कम है इसलिए दुनिया के अंदर मां के आशिरवाद से बढ़ करके कोई आशिरवाद नहीं होता है जननी जन्म भूमीत्च गरियसी यानि जननी और जन्म भूमी सरग के समान होती है बड़ा से बड़ा व्यक्ति वो ये चाहता है कि मैं मेरी जन्व भूमी का करज उतारूं बड़ा से बड़ा सैनिक है वो फ्रंटीर्स पे क्यों लड़ता है वो अपनी जान हतेली पे लड़ता है क्योंकि वो इस महाकारिन उतारना चाहता है ये सरस्टी की खूबी है, ये सरस्टी का सौंदरिय है, लेकिन मनुश्य आज बहुत लोबी हो गया है, अब मैं आज के परिप्रिक्ष के अंदर बात करना चाहता हूँ, कि मनुश्य जो है, इतना लोबी हो गया है, कि सरस्टी मा की अवेलना कर रहा है, सरस्टी मा कहती है, कि आरे राजस्तानी में एक कावत है, कि जिसने चौँच दी है, वह चुगा भी देगा, और हमारी स्रस्टी मा कलियर कहती है, कि मैं तुम्हें किसी को भूखे नहीं मरने दूगी, भूख और पानी कान तुम्हें मरने नहीं दूगी, मेरे पास में ample of the plenty of the things are there to survive you, लेकिन मनुश्य कितना लोबी है, कि इस रस्टी का पूरा दान उसको दे दिया जाए, तो भी एक मनुश्य की तरशना तरप्त नहीं होती है, ये greed कहलाती है, और इस बुराई के कारण आज रस्टी मा का दोहन हो रहा है, कैसे दोहन हो रहा है, कि हमारे जो औरीजनल प्रत्वी है, उस प्रत्वी को खोदा जाता है, अजार फुट, दोजार फुट, तीन अजार फुट, पांजार फुट, उसमेंसे पानी निकला जाता है, और उसमेंसे कई मिनरस निकले जाते हैं, उसमेंसे क्रूड निकला जाता है, पेट्रॉलियम निकाला जाता है आदी आदी उसका दोहन किया जाता है मार्मल निकाला जाता है और उसका आज दोहन इतना हो गया है कि प्रत्वी की सेंटर अफ ग्रेविटी हर व्यक्ति की सेंटर अब ग्रिवीटी होती है हर वस्तू की सेंटर अब ग्रिवीटी होती है जब वो सेंटर अब ग्रिवीटी डिस्टर्ब होती है तो व्यक्ति गिर जाता है हमारी प्रत्वी के दोवन के काराण उसकी center of gravity disturb वोने से सुनामी आते हैं भुकम पाते हैं अती वरस्टी आती है अना वरस्टी आती है यह हमको punishment है मां यह कहती है कि मैं तुम्हें पारितोशिक दे सकती हूँ तुम्हारा बरन पोशन कर सकती हूँ तो मुझे punishment देने का भी अधिकार है हमको समय समय पर punishment दिये जा रहे है आजकल बिमारियों का कितना प्रकोप है क्योंकि हम nature की avail ना कर रहे हैं हम अप्रकर्तिक हो गए है हमारा भोजन है वो जंक फूड हो गया है हमारी सोच है वो negative हो गई है और हमारी जो life style है वो आराम तलबी हो गई है हम परिश्रम बिल्लुकुल नहीं कर रहे हैं मोटे होते जाते हैं आराम करते हैं और ऐसे ways डूंडते हैं जिससे कम से कम परिश्रम करके अधिक से अधिक कमाया जाए बाई एन केन प्रकारेन बाई हुक और कुरुक man want to make more and more money उसके कारण व्यक्ती मोटा होता जा रहा है व्यक्ती अविवेकी हो गया है व्यक्ती स्वार्ती हो गया है व्यक्ती लोबी हो गया है व्यक्ती बीमार हो गया है और इसी कारण से ये स्रस्टी की सारी अवेलना है मैंने आज की परिपेक्ष में बात कही मा का सुन्दरी बहुत सुन्दर है स्रस्टी के सुन्दरी को मत बिगाड़िये स्रस्टी के सुन्दरी को न बिगाड़ने का अर्थ क्या है अर्थ यह है कि इस स्रस्टी में जिसने भी जनम लिया है हरेक सुक चाता है कोई दुख नहीं चाहता छोटा से छोटा वाइरस प्राणी भी मरना नहीं चाहता वह भी जिंदा रहना चाहता है तो हमें उसका जीवन हनन करने का क्या अधिकार है हम कितने जीवों का हनन कर रहे है प्रत्वी का है अप का है तेजस का है वायू का है और वनश्पति काई ये पंच भूत है पंच भूत सजीव है मैं जैन दर्शन को कोट करना चाहूंगा जैन दर्शन शट जीव निकाय का सिद्धान्त है असंग की अनन साल पहले दियाता उतना दूर नहीं जाएं तो भगवान मावीर के समय को जाएं तो वो 100% इको फ्रेंड ली थे 100% वो पर्यावरण के संगरक्षक थे 100% वो स्रस्टी मा के उपासक थे इसलिए उन्होंने प्रत्वी जो हम उपर जो प्रत्वी के रेत अटा करके कोई फोडते है मुरड है खरड है माटी है गिरू है कुछ भी निकालते हैं ये असंख्य आत्मों का पिंड है काय का मलब शरीर प्रत्वी रूपी इस काय के शरीर में असंख्य आत्मा निवाश करते हैं उनको फोड़ के मारते हैं अप काय मलब पानी जरने का पानी कुए का पानी तालाब का पानी और अपने समुंदर का पानी एक वूंड के अंदराज विग्यान ने माना है कि 3434 अज़ार आत्मा हैं हमारे जैसे रहती है हम मनुश्य है हमारे शरीर है हमारा भरन पोशन होना चाहिए यह हमारी नीड हो गई है यह नीड जायज है इस नीड को प्रत्वी माने स्रस्टी माने अलाव किया है लेकिन ग्रीड अलावड नहीं है वो हम कर रहे हैं वो बड़ा एक अन्या वह सृस्टी मा का दोवने ये सृस्टी का सौंधरी डिस्टिट करने का है सृस्टी ये कहत blanc है, तो मेरा सौंधरी मत बगाड़ो मेरा जो मूल सुरूप है, वो सुरूप में रहनो दो देखिए मैं आपको वेदों में कितर्प ले जाता हूं हमारे भारत के अंदर हमारे हो की संतान है और वेद हमारे रिटन स्क्रिप्चर से पांच जार साल पुराने है वो इश्वर करत माने जाते हैं उसके अंदर हर स्रस्टी की चीज की जो पूजा की जाती है क्योंकि वो हमारा भरन पोशन करती है पीपल को पूजा जाता है, पेड़ों को पूजा जाता है, क्योंकि वह मौक्षिजन देते हैं, और प्रत्वी देवता की पूजा होती थी, अगनी देवता की पूजा होती थी, वायू देवता की पूजा होती थी, जल देवता की पूजा होती थी, जो फाइव कॉंस्ट्ट इतना पापी हो गया है इतना लो भी हो गया है कि वो किसी पाप अधर्म को नहीं समझता है इसलिए इतना पाप बढ़ रहा है कि उसका पाप का गड़ा बरता जा रहा है और साथ साथ में फूरता भी जा रहा है प्रति दिन हम देखते हैं कि आज जापान में भुकम पा गया आज भारत के दक्षिन भाग के अंदर बुकंप आ गया, वहाँ पर सुनामी आ गया, वहाँ पर इतने लोगों की जान चली गई, इतने एर क्रेश हो गया, ये सारे स्रस्टी के सौंदरी की अवेलना, स्रस्टी के हस्तित्यों की अवेलना करने की करिणाम है, इसलिए बाई और बैनों दर्शेगन सोतागन आज बहुत सुन्दर एपिशोड है इस एपिशोड के माद्यम से साथ अरब की जनसंक्या से मैं निवेदन करना चाहता हूँ जो हमको जीवन देता है जो हमारा भरन पोशन करता है हमको जिन्दा रखता है हमको अस्तितों में र दुख है इसलिए हमेशा चिन्तन करो कि प्राप्त मन वचन का ऐसे जगत के किसी भी जीव को केंचित मातर भी दुख ना हो दुख ना हो हे मेरे भीतर विराजमान शुद्धात्मा भगवान मुझे शिशक्ति दो जागरति दो कि मेरे द्वारा जगत के किसी भी प्राणी क केंचित मातर भी दुख न हो सबसे बड़ा धर्म ये है कि प्राणी मातर को दुख देना दर्शेगन सोतागन भाई और बेनो आपका बहुत बहुत धन्यवाद पुनुरुथान कारिकरम अत्ति उत्तम एपिशोट्स पर बात करता है होलिस्टिक बात करता है और सुन्दर जीवन के बहुत अच्छी अच्छी बातें आपको फरोसी जाती है उससे आपका जीवन का निर्मान हो सकता है क्योंकि हमारा हुद्देश यही है कि व्यक्ति के नकारात्मक भावों को अटा करके उसकी जगे सकारात्मक्ता लाना नेगेटिविटी को हटाके पॉजिटिविटी लाना इसलिए पुनुर्थान कारेकरम का चैनल 24 ने आहोजन किया इतने इतने एपी शोड्स दिये गए हर एपी शोड्स के अंदर पॉजिटिविटी बताई जाती है नेगेटिविटी को हटाने के लिए बात कई जाती है इसी करम में आपका जीवन आनन मैं हो मंगल मैं हो और सुख मैं हो आप शताई हो करके और समाज का खूब परोपकार करें अपने जीवन को दन्य बनावें आपके प्रती मंगल भावना